Tech Didi की एक्सेल सीरीज़ में आज हम सीखेंगे Navigators के बारे में। Navigators क्या होते हैं और कैसे काम करते हैं, एक्सेल में अलग-अलग Navigators का क्या यूज़ है, ये सब कुछ आज हम इस वीडियो में सीखने वाले हैं। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं और सीख। अक्सर हम जब भी एक्सेल शीट पे काम करते हैं तो एरो कीज़ का बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं। किसी सेल से दूसरे सेल पे शिफ्ट करने के लिए हम अक्सर एरो कीज़ का यूज़ करते हैं, जैसे कि राइट एरो की, लेफ्ट एरो की, अप एंड डाउन, या फिर हम माउस पॉइंटर्स का भी यूज़ करते हैं। जब भी जब भी हमें किसी सेल को सेलेक्ट करना होता है तो हम अक्सर माउस का भी यूज़ करते हैं। जब भी हम एक्सेल शीट पे माउस से काम करते हैं तो आपने देखा होगा कि पॉइंटर हमारा बहुत तरह से चेंज होता है। नॉर्मल हमारे माउस की जो पोजीशन होती है, नॉर्मल हमारा माउस जो दिखता है वो थ्री डायमेंशनल प्लस की तरह से दिखता है। इसे अगर हम यहाँ लाएंगे तो ये एक राइट साइड में जाता हुआ एरो दिखाई देता है, जिससे कि हम एंटायर रो सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर इसे हम ऊपर की तरफ ले जाएं तो ये डाउन एरो की तरह दिखाई देता है, जिससे कि हम एंटायर कॉलम सेलेक्ट कर सकते हैं। साथ ही अगर हम इसे दो रो के बीच में ले जाएं तो ये टू डायमेंशनल एरो की तरह काम करता है, जो कि अप एंड डाउन एरो को इंडिकेट करता है और ये रो की हाइट एडजस्ट करने के लिए यूज़ किया जाता है। अगर इसे हम ऊपर चेक करें तो ये left and right two dimensional arrow की तरह काम करता है। यहाँ भी ये कॉलम की हाइट और विड्थ को चेंज करने के लिए यूज़ किया जाता है। साथ ही अगर हम किसी सेल को सेलेक्ट करके उसके कॉर्नर पे अपना पॉइंटर ले जाएं तो ये एक बोल्ड प्लस की तरह दिखता है और ये डेटा को कॉपी करने या फिर पेस्ट करने के लिए काम करता है। इसको हम आगे और भी एक्सप्लेनेशन के साथ सीखेंगे जब स्पेसिफिकली हम कॉपी और पेस्ट की बात करेंगे। किसी सेल को सेलेक्ट करने पे जब हम उसके ऊपर वाले बॉर्डर पे या फिर नीचे वाले बॉर्डर पे कर्सर को लाते हैं तो ये फोर डायमेंशनल एरो की तरह दिखता है। इससे हम किसी भी डेटा को, मतलब किसी भी वैल्यू को एक सेल से दूसरे सेल में ड्रैग कर सकते हैं। ये पॉइंटर किसी भी डेटा को, किसी भी वैल्यू को ड्रैग करने के काम आता है। साथ ही अगर हम अपने रिबन पर अपने माउस पॉइंटर को ले जाएं तो ये एक नॉर्मल एरो की तरह काम करता है। जैसे कि माउस पॉइंटर सभी जगह काम करता है, वैसे ही एक्सेल शीट में भी एक नॉर्मल पॉइंटर की तरह ही काम करता है। तो ये थी हमारी अलग-अलग नेविगेशंस। हमारा एक माउस पॉइंटर अलग-अलग तरह से कितने तरह से एक्सेल शीट पे काम करता है, ये क्वेश्चन अक्सर हमसे इंटरव्यू में भी पूछा जाता है और हमारे एग्जाम्स में भी आता है। पॉइंटर का साइन बना होता है कि इस पॉइंटर का स्पेसिफिक क्या यूज़ होता है। साथ ही यहाँ एक व्यू का ऑप्शन है जिसमें आप देखेंगे तो स्विच विंडोज़ का ऑप्शन दिखाई देता है।
आपको दो शीट, मतलब मेरे सिस्टम पे दो शीट ओपन है तो यहाँ दो शीट्स दिख रही हैं, एक टेक दीदी के नाम से जिस पे मैं अभी काम कर रही हूँ करेंटली, दूसरी बुक टू। तो यहाँ से अगर मैं अपनी शीट्स के बीच में स्विच करना चाहूँ तो डायरेक्टली यहाँ से भी कर सकती हूँ। जैसे कि बुक टू अगर मैंने वो किसी डेटा को कॉपी करने के लिए ओपन कर रखी है तो मैं डायरेक्ट यहाँ से उसमें स्विच कर सकती हूँ। अब मुझे वापस से अपनी पुरानी शीट पे स्विच करना है तो बस मुझे फिर से व्यू में जाना है, स्विच विंडोज़ पे जाना है और अपनी टेक दीदी वाली वर्कशीट को सेलेक्ट कर लेना है। तो ये थे कुछ Navigators जिनका अलग-अलग पोजीशंस पे अलग-अलग यूज़ किया जाता है, अलग-अलग। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए जिससे कि आगे आने वाली वीडियोस आपको जल्द से जल्द मिल जाएं।